हलोई फ्रेंड्सَ क drag to onet tutorial for your better understanding खर खरो फ्रेंद्स Хार्मश में वार्शनावाच्ट गूर्ट ग्रहर इन सॉस्था Give को । हमने देखा एक्कॉंटिंग्र क्म्स कितने होता तुमंगारी नोयिकों क्मorg मतर्डियू मैं भी एक cuatro किस तरह से बनाया जाता है यानि कि जो step से step by step account को किस तरह से हमें बनाना सीखना है वो हम लोग यहां पर इस वीडियो के नराज हम लोग जानेंगे तो first step जो है हमारा वो है the first step to prepare the accounts is the voucher voucher क्या होता है friends voucher is the first step of business transaction which is a valid written document of a transaction made यानि जो भी transaction हुआ business के अंदर sales हुआ या तो purchase हुआ तो जो कुछ भी हुआ तो एक voucher बनेगा तो उस voucher के base के ओपर हम लोग identify कर पाएंगे कि यह जो transaction हुआ वो cash transaction था या credit transaction था तो यह voucher के base के ओपर हमको हमारा transaction उसको identify कर सकते है and the second step is identification of transaction whether transaction of a business is economic or non-economic whether the transaction is cash or credit is determined at this stage तो जो voucher जो हमने बनाया था उसके ओपस हमें जो identification करना था तो हम identification करेंगे कि यह cash वाला economic transaction है या non-economic transaction है और यह cash wallet transaction है या credit wallet transaction है हमको इसके वाउचर के उपस हम इसको identify कर सकते हैं है अब जो third step जो है accounts बनाने के लिए वह जर्नल एंट्री तो जो जर्नल एंट्री जो है यानि यह पर जो लिखा है आपके सामने जर्नल तो जो जर्नल जो होता है वो होता है जहां पर हम लोग जो transaction को हम लोग इसको record करते हैं अंडर इस टेज एकोनमिक ट्रांजेक्शन ओफ बिजनस और रेकोड़ेट इन जर्नल और सबसीडिरी बूग्स जो भी transaction हुआ केश वाला हुआ या फिर क्रेडिट का चाहे वो इंकम का हो चाहे वो क्षेस चाहे वो इसको रेकोर्ड करेंगे तो इसको हम लों किस urgent करेंगे जर्नल के अंदर दर करेंगे और इसके लिए हमें देबिट कर एक विदिए मे में बनाया गया हुआ inmate उस वीडिओ को आप लोग उसमें से अच्छी तरशे सकते है and then the next step is the ledger on the basis of this journal we can post these entries in the Ledger Ledger क्या होता है accounts होते है जैसे कि अगर हम लोग डेक्टर्स वाइक account बनेगा फिर creditors एक अगोउंट बनेगा फिर cashbook है तो केश का अक एक काउंट बनेगा फिर अगर बेंक का एक आपका इसे तरह से अलग-ग जितनी भी पार्टी हमारे बिजनेस के साथ इनवोलव और जितने भी एक्सपेंस है तो इसके लिए अलग एकोउंट बनेगा तो सब जितने भी अलग-अलग जो हम लोग एकांट बनाते इसको बोलेंगे अम लोग लेजर के बाद जो मरा नेक्सिक पोइड जो है जो नेक्स्ट एकांट जो step रहेगा वो है हमारा वेल एजस्मेंट्स क्या है यह जो हमने जो लेजर्स जो हमने वटना है यानि अलग अलग जो सारे एकॉंठ्स में ढ춰 क्रेडिस का केश का बेंक एकस्पेंट्स पर Да बेल्स रिटर्म पर्टेस रिटर्ण है जितने भी बने हैं इसके बाद में जर कर सके चाहिए जैसे कि बारेमे मालुम चलेगा वरो तो उसके जो transaction जो होगा वो सब adjustment के अंदा दिया होगा तो trial balance and adjustment is the next step to prepare the accounts and the last step to prepare the account is the final accounts. final accounts याने कि जो हम लोग 31st March को जो हम अपने प्रेजेंट करते हैं उसको बोलते है final accounts और फ्रेंस final accounts के अंदर तीन चीज़ आती है first trading account अगर हमने trading business है तो यहां पर trading account आएगा फिर आएगा profit and loss account और third आएगा हमारा यहां पर balance sheet फ्रेंच trading account क्यों बनाया जाता है हमें gross profit जनने के लिए gross profit या gross loss जनने के लिए में trading account बनाया जाता है trading account के बाद जो बनता है वो है profit and loss एकाउंट यानी उस profit and loss account के जरी हमको पता चलेगा कि हमारे business में हमने net profit and net loss कितना हुआ उसे हमें पता चलता ए और फिर जो final जो बनेगा वो बनेगा हमारा final accounts के अजर जो third account जो बनेगा उसका नाम है balance sheet balance sheet जो होती है उस हमें दो साट होती है Left dry Qi वोती है liability and right in Sats यानि की हमारी जिम्मेदारियां जिम्मेदारी के अंदर कौन क्योंची बेचर्फ होनर की जबन से जो जन्मेदारी है यानि business की ओर के प्रति जो जिम्मेदार यानि कि capital और दुसर्य external liabilities यानि की non current liabilities an current liabilities Kita जो हमने आगे टर्मिनोलोजिस का जो वीडियो देखा था उसके अंदर आपको अच्छी तरह से इसको explain मैंने किया था तो आपको शायद इसको यह याद भी होगा आप लोगों को कि non-current liabilities नो कौन-कौन सी चीज़ आती और current liabilities में क्या-क्या आता है और जो right-hand side के ओपर जो balance sheet में जो बनेगा वो होता है assets assets हमारे कितने प्रकार के होते एक होता है non-current assets और एक होता है current assets जो non-current assets जो होगा non-current assets के अंदर भी दो part पढ़ेंगे एक होगा tangible assets और एक होगा intangible assets जो हमने terminologies के अंदर हमने already इसको explain किया हुआ है तो friends hope आप लोगों कोई समझ में आ गया होगा कि final accounts कब बनता है सबसे last में बनता है तो जब भी हम लोग accounts जब हम लोग बनाना शुरू करेंगे तो यह start जहां पर होगा जो इसका preparation जो होगा जितनी भी इंट्रिच पड़ी वोग बनेगा वह account बनेगा वह लेजर के ओपर से हम लोग सका summary बनेगे वह summary को बोलते है और वह ट्राइल बेलेंस के बेज के ओपर फिर हम लोग बनाएंगे final accounts final accounts के अंदर आएगा trading account profit and loss account and balance फ्रेंड्स आप लोगों को यह chapter के बारे में जितना भी इसमें involved था वो सब कुछ मैं आपको यहां पर already सब कुछ समझा चुका हूँ अगर फ्रेंड्स आपको इसमें से इतने जो first chapter जो था आपका ilan standard का accounting and its terminology अगर इसमें कोई भी doubt है तो आप लोग मुझे comments के जरीए आप लोग मुझे पूच सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है अगर आपको यह concept अगर समझ में आया है आपको यह अगर easy लगा है अगर concept तो भी आप मेरे को comments के अंदर आप मुझे आपके review दे सकते हैं okay friends अब हम लोग आगे की जो वीडियो बनाएंगे उसके अंजर हम लोग debit credit के जो rules है वो भी मैं आपको बताऊंगा और दुसरे जो भी journal entries कैसे बनाने कैसे ledger बनाना है उसके भी next वीडियो में आप लोग देख सकते हैं okay friends बाइबाई please like and share this video and don't forget to subscribe our channel